नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे कि आपको हर रोज चार तरह के बीज और एक काढ़ा ज़रूर पीना चाहिए, जिससे आप 100 सालों तक निरोगी और स्वस्थ जी सकते हैं। कोई भी बीमारी आपके आसपास नहीं आएगी अगर आप इन बीजों का और इस काढ़े का हर रोज सेवन करते हैं। दोस्तों, आज जिन बीजों की हम बात कर रहे हैं वो है कद्दू के बीज, खसखस, बादाम और मखाना। ये चार तरह के बीज आपको इतने फ़ायदे देगा कि आप कभी बीमार नहीं पड़ोगे। दोस्तों, कद्दू के जो बीज होते हैं, वो हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। डायबिटीज़ रोगियों के लिए फ़ायदेमंद है, वज़न घटाने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, immunity बढ़ाने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, बालों की ग्रोथ के लिए प्रयोग कर सकते हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं तो हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। दिल के लिए भी ये बेहतर काम करता है और जिन लोगों को नींद नहीं आती है ठीक से, वो भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। और दोस्तों, इसमें सूजन रोधी गुण पाए जाते हैं तो आपके शरीर के लिए और ऑल हेल्थ के लिए ये काफ़ी इम्पोर्टेंट बीज है। इन बीजों का आपने सेवन ज़रूर करना है हर रोज। कैसे करना है वो हम वीडियो के लास्ट में बताएँगे। आप वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को ऐसे ही देखते रहें। दूसरे प्रकार का बीज है खसखस का बीज। खसखस दोस्तों इस तरह से दिखाई देती है। ये फाइबर से भरपूर होती है। आपके मोटापे को घटाने के लिए बहुत ही काम की औषधि है। जिन लोगों को पेट से जुड़ी परेशानियाँ होती हैं, जैसे कब्ज हो गई, गैस हो गई, एसिडिटी, इन सबसे छुटकारा दिलाने में ये बीज बहुत ही माहिर होते हैं। इसके अलावा दोस्तों, ये कैंसर रोधी भी होता है। कैंसर को आप इससे घटा सकते हैं। नियमित रूप से अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपके पेट को बिल्कुल स्वस्थ बना देगा और जब आपको पेट की बीमारी कोई नहीं होगी तो आप हेल्दी और स्वस्थ जिएँगे, आपको बीमारियाँ नहीं लगेंगी। तीसरे प्रकार का बीज है बादाम। दोस्तों, बादाम के बारे में आप सब जानते हैं कि बादाम कितने अच्छे होते हैं हमारी सेहत के लिए। बादाम में प्रोटीन और फाइबर काफ़ी मात्रा में होता है, जो पेट को देर तक भरा रखता है और अस्वस्थ चीज़ें खाने की आशंका को कम कर देता है। इसके अलावा दोस्तों, बादाम जैसे नट्स खाने से मेटाबॉलिज्म भी तेज होता है और शरीर तेज़ी से फैट बर्न करता है। बादाम में विटामिन ई प्रचुर मात्रा में होता है, जो कि आपकी दिमाग की क्षमता को बढ़ाता है। इससे दिमाग तेज होता है और भी इससे काफ़ी फ़ायदे मिलते हैं, जैसे कि डायबिटीज़ पर्सन के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसको खाने से ताकत मिलती है, मोटापा घट जाता है, दिल के लिए स्वस्थ है, कोलेस्ट्रॉल को घटाने में काफ़ी हेल्प करता है, हमारी immunity को बढ़ाकर रखता है।
और भी इसके काफ़ी फ़ायदे हैं। मखाने आप ले सकते हैं। चौथे प्रकार के बीज हैं मखाने। मखाने खाने से आपकी किडनी स्वस्थ रहेगी, यानी किडनी में जो भी टॉक्सिन्स है वो बाहर निकल जाएँगे इसके सेवन से। किडनी हेल्दी बनी रहेगी। खाली पेट मखाने खाने से ब्लड शुगर लेवल भी कंट्रोल में आता है। डायबिटीज़ पेशेंट इसका ज़रूर यूज़ करें। रोज़ाना मखाने खाने से ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखा जाता है। हड्डियाँ इससे मज़बूत होती हैं। आपको जोड़ों का दर्द रहता है, हड्डियाँ कमज़ोर हैं आपकी, दांत कमज़ोर है, इन सब में आप मखाने का सेवन करते हैं। दोस्तों, ये चार प्रकार के बीज हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। आप इनका रोज सेवन करें। दोस्तों, आपने इनका सेवन कैसे करना है? जैसे कि एक महीने में चार वीक आते हैं, चारों में आपने अलग अलग यूज़ करना है इन बीजों को। जैसे वन वीक आप कद्दू के बीज लें, वन वीक आप खसखस लें, वन वीक आप बादाम ले सकते हैं, वन वीक आप मखाने ले सकते हैं। इस तरीके से आपने इसका सेवन करना है। दोस्तों, कद्दू के बीज आप रोस्ट करके खा सकते हैं। सुबह खाली पेट आपने चारों बीजों का सेवन करना है, चार तरह के बीजों का सेवन करना है। कद्दू के बीज आप रोस्ट करके भी ले सकते हैं या इनका काढ़ा बनाकर ले सकते हैं या फिर इनको पीस कर इनका पाउडर भी ले सकते हैं दूध वगैरह में, या फिर ऐसे ही फाकी भी ले सकते हैं। कद्दू के बीज तो हमने बता दिए, अब बताते हैं आपको खसखस कैसे लेना है आपने। खसखस दोस्तों आप भून कर लें, जैसे कि आप खसखस थोड़े से घी में भून लें, एक चम्मच घी में आपने एक मुट्ठी खसखस भून लेनी है। तो भून कर दोस्तों आपने इसमें मिला लेना है दूध, और दूध आप मीठा कर सकते हैं। इस तरह से अगर आप खसखस खाते हैं तो आपकी जो हड्डियाँ हैं वो मज़बूत हो जाएँगी, मोटापा आपका घट जाएगा, दिल के लिए ये स्वस्थ है और जोड़ों का दर्द आपको नहीं होगा और डायबिटीज में भी ये बेहतर काम करेगा। इस तरह से आपने खसखस का यूज करना है। तीसरा प्रकार का बीज है बादाम। बादाम दोस्तों आपने रात को भिगो कर रख देने हैं। कम से कम आप हर रोज दो बादाम ज़रूर खाएँ। रात को आपने बादाम भिगो कर रख देने हैं और सुबह उठकर छील कर उसको खा लेना है चबा चबा कर। ऊपर से आप दूध ले सकते हैं। चौथे प्रकार के बीज है मखाने। मखाने भी काफ़ी फ़ायदेमंद औषधि है दोस्तों, आपने हर रोज इसका सेवन करना है। मखानों को भी आप सुबह सुबह खाली पेट लें। अगर सुबह खाली पेट लेते हैं तो आपको ये भरपूर फ़ायदे देंगे। दोस्तों, मखानों को भी आप या तो रोस्ट करके खा सकते हैं या फिर इनको ऐसे ही खा सकते हैं चबा चबा कर। ऊपर से आप दूध ले सकते हैं या फिर इन चारों प्रकार के बीजों को आप बिना दूध के भी सेवन कर सकते हैं। वो आपकी इच्छा है जिस प्रकार से आप इन बीजों का सेवन करना चाहते हैं, लेकिन आपने सेवन इनका हर रोज करना है। वन वीक आप कद्दू के बीज ऐसे ही आप चारों बीजों का सेवन करें। दोस्तों, अब आती है बात काढ़े की। काढ़ा आपने किस चीज़ का लेना है और कैसे आपने सेवन करना है। दोस्तों, आज जिस काढ़े की हम बात कर रहे हैं वो है अर्जुन की छाल का काढ़ा। अर्जुन की छाल का काढ़ा हमने पहले भी आपको बनाना सिखाया है। आप उस तरह से आप वीडियो में जाके अर्जुन की छाल के काढ़े को बनाना सीख सकते हैं। दोस्तों, अर्जुन की छाल का जो काढ़ा है, आपने सुबह खाली पेट लेना है। जैसे कि आप इन चारों बीजों का सेवन कर रहे हैं, उससे पहले आप अर्जुन की छाल का काढ़ा लें। अर्जुन की छाल का काढ़ा आपके लिए काफी इम्पोर्टेंट है, जैसे कि हृदय रोगियों के लिए काफी फायदेमंद है। जिन लोगों का ऑपरेशन भी हुआ है, हृदय का स्टंट डला हुआ है, वो भी इसका यूज हर रोज कर सकते हैं। कैंसर रोधी गुणों से भरपूर होता है, डायबिटीज को कंट्रोल में रखता है, immunity को बूस्ट करके रखता है और ब्लड सर्कुलेशन को ये बेहतर बनाकर रखता है। तो आपकी जो नसें हैं उनमें कभी भी ब्लॉकेज नहीं आएंगी, चाहे वो हार्ट की हो या बॉडी में कहीं पर भी नस हो, वो ब्लॉक नहीं होगी। मोटापा भी आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं। और दोस्तों, स्किन की झुर्रियों को भी आप इससे कम कर सकते हैं। बुढ़ापा आपको समय से पहले नहीं आएगा यदि आप इस काढ़े का सेवन करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए दोस्तों आपको चाहिए होगी अर्जुन की छाल। इस तरीके से आपने एक से डेढ़ गिलास पानी में इसको उबालना है धोकर, और उसमें थोड़ी सी आप दालचीनी भी डाल सकते हैं, जिससे ये और भी ज्यादा ताकतवर काढ़ा बन जाएगा। तो इस तरह से आपने इसको उबालना है। उबालना कब तक है? जब तक कि ये आधा ना रह जाए, और इसको गरम-गरम ही पीना है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपकी जो तमाम बीमारियां मैंने बताई वो सारी कंट्रोल में रहेंगी, आप बीमार नहीं पड़ोगे, immunity आपकी बढ़ी रहेगी। तो इस तरीके से आपने काढ़े का सेवन करना है हर रोज और चारों प्रकार के बीजों का सेवन करना है। दोस्तों, जब आप काढ़े का सेवन कर रहे हैं तो आप बीच में एक-एक दिन स्किप कर सकते हैं। जैसा कि अगर आप हर रोज नहीं लेना चाहते तो आप एक-एक दिन बीच में स्किप करके इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, ये आप तमाम उम्र ले सकते हैं, इसकी कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपने ये 11 दिन लेना है, 10 दिन लेना है या एक महीना लेना है। इसको आप कंटिन्यू ले सकते हैं, ये नुकसान आपको नहीं करेगा। ये एक काफी असरदार काढ़ा है। जैसे ही दोस्तों सुबह आपने काढ़ा लेना है खाली पेट, उसके आप एक घंटे के बाद इन बीजों का सेवन करें। तो इस तरह से आप बीजों का भी सेवन कर सकते हैं हर रोज और काढ़े का भी सेवन कर सकते हैं, आपको भरपूर फायदे मिलेंगे इससे। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इन चीजों का सेवन जरूर करना है और अपने शरीर को हेल्दी स्वस्थ बनाकर रखना है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।